देखना, सुनना और महसूस करना ये वो एहसास हैं जिसके बिना जिन्दगी अधूरी है प्रकृती ने हमें सुनने की वो शक्ती दी है जिससे हम अपनी लाइफ इंजोई भी करते हैं और सेफ भी रहते हैं इन फैक्ट अगर सुनने की शक्ती कम हो जाए या चली जाए तो डेली लाइफ बहुत मुश्किलों से भर जाती है जादा तर हालात में कम सुनाई देने की प्रॉबलम को ठीक किया जा सकता है बस जरूरत है सही सलाह और सही हेरिंग एट की डॉक्टर मेडिका ने इन टेप्थ रिसर्च और फेमस एन टे स्पेशलिस्ट डॉक्टर अशतोष आर प्रसाद की गाइडन्स से निकाल कर ऐसे हेरिंग एट्स का निर्मान किया जो कटिंग एज टेक्नोलोजी और लेटेस्ट रिसर्च पर आधारित है डॉक्टर अशतोष आर प्रसाद, MBBS, DLO, DNB, ENT और हैडनेक्स सरजन अनेको फेमस हॉस्पिटल्स में सीनियर कंसल्टेंट और ENT स्पेशलिस्ट होने के कारण इनके पास बहुत से ऐसे पेशन्स आते रहते हैं जिनको फियरिंग की प्रॉब्लम है डॉक्टर अशतोष ने बहुत से मेडिकल सेमिनार्स और कॉन्फरेंसेज अटेंट की हैं और ये टाइम टू टाइम मेडिकल कैम्स और वर्क्शॉप्स भी ओगनाईस करते रहते हैं अनेकों प्रेस्टिजस और से सम्मानित इनके आर्टिकल्स और के स्टरीज भी देश विदेश में पब्लिश होती रहते हैं हमने बढ़ती हेरिंग प्रॉब्लम्स उसके प्रिवेंटिव बीशर्स और डॉक्टर मेडिका के हेरिंग एट्स पर डीटेल से समझने के लिए उनसे एक मुलाकात की डॉक्टर साब मेरा आपसे एक सवाल है आप हेरिंग लॉस किसे मानते हैं और इसके कारण क्या है Hearing Loss या भहरापन या श्रवन शक्ति का कमजोर होना यह उन व्यक्तिवों में पाया जाता है जिन लोगों को आम लोगों से कम सुनाई देता है World Health Organization के हिसाब से जिन व्यक्तियों के दोनों कानों में 20 decibel या उससे ज्यादा की difference होती है उन लोगों को hearing loss के category में डाला जाता है ये तीन प्रकार के होते हैं sensory neural hearing loss, conductive hearing loss and mixed hearing loss अब इसके कारण आम जिंदगी से related है most common कारण तो है loud continuous loud noise exposure जिसमें की आप लंबे समय तक तेज TV, तेज music या आपके काम करने की जगा पे तेज आवास continuous हो रही है तो उससे आपको hearing loss स्टार्ट हो सकती है दूसरा प्रमुक कारण होता है उमर का जैसे जैसे उमर बढ़ती है, इनसान के सुनने की शक्ती उसी तरह कम होती जाती है यह हर टाइप के एज में मिला जाता है नवजाज शिशू से लेकर के बुड़ा पे तक मिला जाता है नवजाज शिशू में पैदा होने के वक्त अगर बच्चे को बच्चे की माता को रुबेला या साइटो मेगैलो वाइरस का इंफेक्शन हो गया या जॉन्डिस हो गया तो आगे चलके उसे हीरिंग लॉस होने की संभावना बढ़ जाती है जैसे बच्चा स्कूल में जाता है उसके कान बेहने की प्रॉब्लम जीसे हम क्रॉनिक सपुरेटिव उटाइटिस मीडिया या सपुरेटिव उटाइटिस मीडिया कहते हैं ये पाई जाती है जैसे जैसे और उमर बढ़ती है तेज शोर के सुनना तेज म्यूजिक सुनना ये कारणों से hearing loss बढ़ती जाती है और उमर के साथ साथ जैसे जैसे diabetes, blood pressure या इतियादी बिमारिया होती है उसके साथ साथ hearing loss भी बढ़ना continuous चालू रहता है कम सुनने की ये problem हमारे जीवन में और भी परेशानिया बढ़ाती हैं इससे बचाओ का सिर्फ एक ही इलाज है सही और अच्छे hearing aid को यूज़ करना अगर आपको या आपके परिवार में किसी को कम सुनाई देता है तो इस बात को likely ना ले ये आगे बढ़कर कोई गंभेर परि इसी चीज़ को मद्दे नजर रखते हुए डॉक्टर मेडिका और हमने इस hearing aid का development किया है जो काफी reasonable price पे हमारे patients को उपलब किया जा रहा है hearing loss कोई ऐसी problem नहीं जिससे ठीक ना किया जा सके डॉक्टर मेडिका द्वारे specialist doctors की guidance में cutting edge technology द्वारा ऐसे hearing aid का निर्मार किया जो latest features और best quality of sound के साथ आपको बहुत reasonable price में available है तो अपनी hearing loss की problem को आज ही ठीक करने के लिए डॉक्टर मेडिका के hearing aid को order करें ये made in India device है और एक सा की warranty के साथ आता है डॉक्टर मेरिका की hearing aid पूरी scientific development और state of the art technology से develop की गई है जो market में मिलने वाले hearing aid से काफी reasonable price में available है इसके कुछ features जैसे की rotatory volume control, dehumidifier, extra BTE tips, extra battery ये इसी price के hearing aids में बाहर available नहीं है डॉक्टर आश्रतोष के अनुसार hearing problem कोई ऐसी problem नहीं जिससे ठीक ना किया जा सके बस जरूरत है तो सही hearing aid की जो डॉक्टर मेरिका ने latest cutting edge technology और in-depth research के बाद तयार किया है जिस इनसान की सुनने की शक्ती चली जाए उसका जीवन अधूरा हो जाता है जीवन की सबसे hearing loss की problem को आज ही ठीक करने के लिए डॉक्टर मेरिका के hearing aid को order करें